मेरे प्यारे दोस्तों यहां सच्जन मित्रों हम आपको बताने जा रहे हैं विवाह से संबंदित अपरादों की विशेव में IPC के देट पूरा एक अध्याय दिया गया है वो अध्याय 20 है अध्याय 20 में विवाह से संबंदित अपरादों के विश्वय में जो धाराएं बनाय गई वो धाराएं हैं 493 से लेकर की 480 में तक विवास से संबन्दित अपरादों के संबन्द में प्रावदान किया गया है जो की IPC का अध्या 20 है तो उसमें दारा 413 में क्या करती है, उसमें क्या प्राधान है, संसेर में हम आपको बताएंगे, पहला, वेदी पुर्ण विवा का प्रवंचना से विश्वास, उत्प्रेरित करने वाले पुरस द्वरा कारिप सहवास, 413 में, और 414 में, पती या पत्नी के जिवन काल में करना, फिर वड़ते हैं सिक्रम में आगे, धारा 445 में, वही अपराध पुर्वती विवा को उस विक्ति से छिपा कर, जिसके साथ पस्चात वर्थी विवा किया जाता है, और धारा 414 में, पिदी पुर्ण विवा के बिना, कपट पूर्ण विवा करम पूरा कर लेना, 446 म अगर विवा नहीं हुआ है, और कपट से छल या कपट से विवा कर लेना, आई-पी-सी-400 चिन में, और आई-पी-सी-400 सत्यार में, जार कर, एडियल्ट्री, अर्थ-अर्थ की जार कर, जार कर, जार कर, की डिटेल में आपको अलक्सी वीडियो बनाई हुए, उसमें आप, देख सकते हो, फिर 498, विवाहित तास्त्री को आपरादिक आसाई से फुसला कर ले जाना, या निरूत करना, ये 490 से लेकर के 480 में, और इसके अंदर 498 ये भी है, तो सारी ये दाराएं हैं, विवाहित से सम्द्दित अपरादों के विशाई में हैं, और आई-पी-सी का अध्याई 20 है, तेंक्यू दोस्तों, बने रहे हैं बचसा और सब्सक्राइब करना, नहीं भूलें,